Hey friends, here is Chandra Singh. Today I am in front of you with best topic spelling error. तो फ्रेंड्स, आप सभी spelling Error टॉपिक के बारे में जानते होंगे। ये एक English का पार्ट है और इसके क्वेश्चंस Competitive Exams में जैसे कि SSC, CHSL, CGL, MTS, UPSC, NDA, SBI और कई सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इसके अप्रोक्सीमेटली 2 से 3 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको यहाँ पे 4 ऑप्शन दिए हैं, तो आपको इनमें से करेक्ट spelling चूज करना है, किस वर्ड का करेक्ट spelling है। ओके, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि option number A, A double C O M P A L I S H, option number B A C K M P L E S H, option number C A C O M P L U S H, option number D A double C O M P L I S H. तो आपको इसमें से करेक्ट spelling चूज करना है, कौन सा करेक्ट वर्ड है, आप जल्दी से जल्दी कमेंट करें। ओके, इससे आपकी ट्रेनिंग होगी कि आप क्वेश्चन पेपर में इसका सही आंसर दे पाएंगे। तो देखिए इसमें से कौन सा करेक्ट वर्ड है, जल्दी से जल्दी कमेंट करें, मैं तो आपको बता ही दूंगा लास्ट में। तो चलो मैं बता देता हूँ, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D. Okay, A double C O M P A P L I S H. Okay, option number D A double C O M P L I S H. Okay friends, so next A A C O double M O D A T I O N, option number B A C O M O D A T I O N, option number C A double C O M O D A T I O N, option number D A double C O double M O D A T I O N. तो आप चूज करिए इसमें से कौन सा वर्ड करेक्ट है, जल्दी से जल्दी कमेंट करें। आप बच्चे कमेंट नहीं करते हैं, जो सही हो आप कमेंट करें तो ही आपको मुझे पता चलेगा कि आपको कितना आता है। तो आप सभी को मैंने बता दिया कि ये SSC और भी कई सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और ये प्रीवियस ईयर पेपर से उठाए हैं मैंने। ओके, तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, A double C O double M O D A T I O N. Okay friends, next option number A है astonished, A S T O N I S H E D. Next A S T R O N I S H E D. तो आपको यहाँ पर एस्टोनिश्ड का सही spelling बताना है। तो ऑप्शन नंबर सी में है A S T O N E S H E D, option number D में A double S T O N I S H E D. तो आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, तो जल्दी से जल्दी कमेंट करें कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। Option number A, A S T O N I S H E D. Okay friends, astonished. Next friends, बेनिफिटेड। तो आपको बेनिफिटेड का करेक्ट वर्ड बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है जो कि रॉन्ग है, तीन रॉन्ग है, एक करेक्ट है। ओके, तो फर्स्ट ऑप्शन है B E N E F E T E D, second option B E N E F I double T E D, third B E N I F I T E D, fourth B E N E F I T E D. तो आपको इसमें से करेक्ट ऑप्शन बताना है, तो जल्दी से जल्दी बताएं। तो इसका सही ऑप्शन है benefited, B option number B. Okay, B E N E F I double T E D. Okay, तो उसमें डबल टी लगता है। ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं आज का क्वेश्चन जो कि है बिलिग्रेंट। ओके, तो आपको बिलिग्रेंट का सही वर्ड बताना है कौन सा है। तो आपके पास ऑप्शंस हैं, आप इन स्पेलिंग्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा इसमें से करेक्ट है। तो आप सभी ने पढ़ लिए होंगे स्पेलिंग्स, तो मैं आपको आंसर बताता हूँ सीधे। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, B E double L I G E R E N T. Okay friends, option number A is correct. Next जो कि आज का सिक्स्थ क्वेश्चन है, चांसलरी। तो आपको फ्रेंड्स चांसलरी का करेक्ट वर्ड बताना है। थ्री रॉन्ग है और एक करेक्ट है। जल्दी से जल्दी spelling पढ़िए और मुझे बताइए कि कौन सा करेक्ट है। ओके, तो आप सभी ने पढ़ लिए होंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, C H A N C E double L A R Y. Okay friends, option number C chancellery. Next discriminate. तो ऑप्शन नंबर में ए में आपको दिए हैं spellings D I S C R I M I N A T E. Option number B में D I E C R E M I N E T A. Option number C D I S C R I M E N A T E. Option number D D I S C R I M I N A T. तो आप करेक्ट ऑप्शन बताएं मुझे जल्दी से जल्दी, तो ही मुझे पता चलेगा कि आपको कितने स्पेलिंग्स एरर आते हैं, आप इसमें टॉप पर हैं या लो बॉटम पर हैं। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, discriminate, D I S C R I M I N A T E. Okay friends, next damage. तो आप सभी को डैमेज का करेक्ट ऑप्शन तो पता होगा कौन सा है डैमेज का। डैमेज के spelling क्या होंगे, ये तो एक आसान वर्ड है, तो जल्दी से जल्दी कमेंट कर दें डैमेज का सही शब्द क्या है।
तो डैमेज का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, D A M A G E, और बाकी सभी गलत हैं। ओके, नेक्स्ट जो कि आज का नाइन्थ क्वेश्चन है, एफिशिएंट। तो आप सभी को एफिशिएंट का सही वर्ड बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए में है E W F I C I A N T, option number B E W F E C I E N T, option number C E W F I C I E N T, option number D E F I C I E N T. तो आप करेक्ट ऑप्शन चूज करें, कौन सा करेक्ट है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, E W F I C I E N T. Okay friends, तो आज का टेंथ क्वेश्चन है एक्स्ट्रावेजेंट। तो आप सभी इन स्पेलिंग्स को पढ़िए और बताइए कि एक्स्ट्रावेजेंट का सही वर्ड कौन सा होगा। तो जल्दी से जल्दी रीड करें क्योंकि टाइम की बहुत कदर करनी चाहिए हमें। तो आप सभी ने पढ़ लिए होंगे। तो एक्स्ट्रावेजेंट का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number A, E X T R A V A G A N T. Okay friends, option number A is correct and other options are wrong. Next, equanimity. तो आप सभी को इक्वानिमिटी का सही शब्द बताना है। तो आपके पास ऑप्शन सामने है आपके। ऑप्शन नंबर ए में दिए हैं आपको E Q U I N I M I T Y, option number B में E Q U A N I double M I T Y, option number C E Q U A double N I M I T Y, option number D E Q U A N I M I T Y. तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, जल्दी से जल्दी कमेंट करें। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number D, equanimity, equanimity, E Q U A N I M I T Y. Okay, equanimity, option number D is correct. Next जो क्या इसका ट्वेल्थ है, फर्मामेंट का। तो आप सभी को फर्मामेंट का करेक्ट वर्ड बताना है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से जल्दी कमेंट करें क्या है इसका सही शब्द। तो इसका option number A correct, C correct है। Okay, F E R M A M E N T. Okay, देखिए ऑप्शन नंबर ए में एफ ए आर एम है तो ये रॉन्ग हो जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी में भी F, F A R M है, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी में एफ ई आर एम है, तो फर्मामेंट के लिए F E R M A लगता है। ओके, और फोर्थ तो रॉन्ग है क्योंकि उसमें F R E E M A है। ओके, नेक्स्ट जो कि आज का थर्टीन है, ग्रेफ। तो आपको ग्रीफ का सही शब्द बताना है, ये तो आपको आता ही होगा।
तो ऑप्शन नंबर ए में दिए हैं आपको G R I E double F, option number B में G R E F, option number C G R I W E F, option number D G R I W E F. तो आपको करेक्ट वर्ड चूज करना है। तो इसका जो सही है वो है option number B G R I E F. Okay, grief के spelling होते हैं correct G R I E F. तो आप इन्हें ध्यान से याद कर लीजिएगा। ओके, और जो आज का फोर्टीन क्वेश्चन है वो है गारंटी। तो आप सभी को गारंटी का सही वर्ड चूज करना है। ओके, तो आपके पास ऑप्शन आपके सामने है, तो सही ऑप्शन बताएं कौन सा होगा गारंटी का। आप English में बोलते हैं ना गारंटी, तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, G U A R A N T W. Okay, and other options are wrong. So today's last question is 15, hypocritical. तो आपके पास ऑप्शन सामने हैं हाइपोक्रिटिकल के, तो आपको करेक्ट वर्ड चूज करना है कौन सा है। जल्दी से जल्दी कमेंट करें, एज अर्ली एज सभी कमेंट करें, कोई भी नहीं छूटना चाहिए। ओके, जो भी इस video को देख रहे हैं। तो इसका जो सही वर्ड है वो है ऑप्शन नंबर ए में H Y P O C R I T I C A L. Okay, जो कि ऑप्शन नंबर बी है, सॉरी ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। ओके, तो आप सभी को ये video कैसी लगी? तो इसी के साथ लास्ट में आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी मेरे channel को सब्सक्राइब कर दें, इस video को शेयर कर दें अपने दोस्तों में और bell icon भी जरूर दबाएं ताकि हर लेटेस्ट से लेटेस्ट video आपके पास सबसे पहले पहुंचे। Okay, so thanks for watching my video.